आप सब का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल दी कॉंसेप्ट अपात फॉर सक्सेस में हिमार्चल प्रदेश जीके सीरीस के लेक्चर नमबर 26 के बारे में आज डिसकस करेंगे इस बीडियो लेक्चर में हम हिमार्चल के महतपूरण कस्वे और गौं के बारे में बात करेंगे यहाँ पे हम 40 प्लस MCQs के बारे में डिसकस करेंगे जो की डिटेल में आपको हिमार्चल के टाउन्स और बिलेज की इंपोर्टेंस के बारे में जानकारी देगा ये बीडियो लेक्चर आपके अपकमिंग सभी HP Government अबजाम के लिए बहुत ज़ादा जरूरी है चलिए शुरू करते हैं, very important and interesting बीडियो लेक्चर पहला प्रशन है आपके पास, सुन्दर नगर कस्वे का प्राची नाम क्या है तो सुन्दर नगर टाउन जो आपको मिलेगा मंडी डिस्टिक में इसका प्राची नाम है बनेड अगला प्रशन है आपके पास, बैजनात कस्वे का प्राची नाम क्या है अगला प्रशन है आपके पास, भर्मौर कस्वे का प्राची नाम क्या है अगला प्रशन है आपके पास, उन्ना कस्वे का प्राची नाम क्या है अगला प्रशन है आपके पास, नालागड कस्वे का प्राची नाम क्या है अगला प्रशन है आपके पास, नूरपुर कस्वे का प्राची नाम क्या है नूरपुर टाउन जो आपको मिलेगा कांगड़ा डिस्टिक में, इसका प्राची नाम है धमेरी बी इसता करेक्ट अंसर नूरपुर टाउन की बात करें तो ये मिलेगा आपको चक्की नदी के किनारे चक्की नदी जो की साहिक है ब्यास रिवर की अगला प्रशन है आपके पास बिलासपुर कस्वा जो है उसका प्राची नाम क्या है A. आप्शन शौनितपुर B. आप्शन धमेरी C. आप्शन ब्यासपुर D. आप्शन हिंडूर तो बिलासपुर कस्वे का प्राची नाम है ब्यासपुर C इस्ता correct answer अगला प्रशन है आपके पास सराहन टाउन जो है उसका प्राची नाम क्या है A option शौनितपुर, B option सुलो किना, C option कुलुत, D option त्रीगर्थ सराहन टाउन जो कि आपको मिलेगा शिमला डिस्टिक में सराहन जगा famous है आपके भीमा काली टेंपल के लिए अगला प्रशन है आपके पास कांगडा कस्वे का प्राची नाम क्या है A option जस्वान, B option सुलो किना, C option कुलुत, D option त्रीगर्थ तो कांगडा कस्वे का प्राची नाम है त्रीगर्थ D इस्ता correct answer अगला प्रशन है आपके पास सिर्मौर का प्राची नाम क्या है A. आप्शन जस्वान, B. सुलोकिना, C. कुलुत, D. आप्शन त्रिगर्थ तो सिर्मोर का प्राची नाम है सुलोकिना B. इसता करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास कुलू कस्बे का प्राची नाम क्या है A. आप्शन धमेरी, B. कैल्बिन, C. कुलुत, D. आप्शन त्रिगर्थ तो कुलू कस्बे का प्राची नाम है कुलुत C. इसता करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास किनौर का प्राची नाम क्या है A. आप्शन कल्पा, B. आप्शन चीन्नी, C. आप्शन बुशहर, D. आप्शन ननौब्दीज तो किनौर का प्राची नाम है चीन्नी B. इसता करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास मंडी कस्बे का प्राची नाम क्या है A. आप्शन साहूर, B. आप्शन शौनितपूर, C. आप्शन धहमेरी, D. आप्शन बुशहर, D. आप्शन बनेड तो मंडी कस्बे का प्राची नाम है साहूर A. इसता करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास मंडी कस्बे का तिबत्यन नाम क्या है तिबतियन भाशा में मंडी कस्वे को किस नाम से बुलाया जाता है A. साहौर B. मंडी C. जाहौर D. बनेड तो तिबतियन भाशा में मंडी का नाम है जाहौर C. इस्ता करेक्ट अंसर Next question है आपके पास चमबा कस्वा जो है हिमाचल परदेश की किस नदी के किनारे स्थीत है A. उप्शन चिनाब B. उप्शन सियूल C. उप्शन भदल D. उप्शन राबी तो चमबा टाउन मिलेगा आपको राबी नदी के किनारे D. इस्ता करेक्ट अंसर और ये राबी नदी के आपको मिलेगा राइट पैंक पे यानि दाहिने किनारे पे अगला प्रशन है आपके पास बर्मौर कस्वा जो है हिमाचल परदेश की किस नदी के किनारे स्थीत है A. उप्शन चिनाब B. उप्शन सियूल C. उप्शन भदल D. उप्शन राबी तो बर्मौर टाउन मिलेगा आपको राबी नदी के किनारे D. इस दा करेक्ट अंसर और ये राबी नदी के राइट बैंक पे मिलेगा आपको यानि कि दाहिने किनारे पे अगला प्रशन है आपके पास इन में से कौन सा हिमाचल का कस्वा यमना नदी के किनारे स्थित है A. आप्शन रोडू B. आप्शन नाहन C. आप्शन पॉंटा साहिब D. आप्शन नन अब्दीस तो हिमाचल प्रदेश का वो कस्वा जो की यमना नदी के किनारे स्थित है उसका नाम है पॉंटा साहिब C is the correct answer पॉंटा साहिब मिलेगा आपको सिर्मोर डिस्टिक में अगला प्रशन है आपके पास लोहल स्पीती का जो टांडी गौ है टांडी बिलेच हिमाचल प्रदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A. आप्शन चिनाब B. मियार नाला C. सैचर नाला D. आप्शन रावी तो टांडी बिलेच बेसिकली फेमस है किस चीज के लिए यहाँ पे चंदरा और भागा दोनों नदियां मिलती है और ये दोनों मिलके बनाती है आपकी चिनाब नदी तो आपको टांडी बिलेच मिलेगा चिनाब रिवर के किनारे A. इस दा करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास कलपा टाउन हिमाचल प्रदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A. आप्शन बसपा B. आप्शन सतलुच C. आप्शन स्पीती D. आप्शन रोपा तो कलपा कस्वा मिलेगा आपको हिमाचल प्रदेश की सतलुच नदी के किनारे B. इस दा करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास रामपुर कस्वा हिमाचल प्रदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A. आप्शन बसपा B. आप्शन सतलुच C option ब्यास D option नोगली खड तो रामपुर कस्वा मिलेगा आपको सतलुज नदी के किनारे B इस्ता करेक्ट अंसर ये सतलुज नदी के आपके left bank पे मिलेगा यानि बहिने किनारे पे अगला प्रशन है आपके पास तत्ता पानी टाउन हिमाचल प्रदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A option लारजी B option सतलुज C option ब्यास D option नोगले कड तत्ता पान टाउन आपको मिलेगा हिमाचल प्रदेश की सतलुज नदी के किनारे B इस्ता करेक्ट अंसर और ये सतलुज नदी के right bank पे हैं पानी की दाहिने किनारे पे तत्ता पानी कस्वा इंकलूड किया जाता है आपके मंडी डिस्टिक में अगला प्रशन है आपके पास नदाउन कस्वा हिमाचल प्रदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A option ब्यास B option सतलुज C option कुना D option राबी तो नदाउन टाउन मिलेगा आपको ब्यास नदी के किनारे और ये ब्यास नदी के है आपके left bank पे यानी बहिने किनारे पे A इस्टा correct answer अगला प्रशन है आपके पास सुजानपूर कस्वा हिमाचल प्रदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A option ब्यास B option सतलुच C option कुना D option राबी तो सुजानपूर टाउन मिलेगा आपको left bank पे यानी बाइने किनारे पे ब्यास नदी के A इस्टा correct answer अगला प्रशन है आपके पास ब्यासपूर कस्वा हिमाचल प्रदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A option ब्यास B option सतलुच C option कुना D option राबी तो ब्यासपूर कस्वा मिलेगा आपको हिमाचल प्रदेश की सतलुच नदी के किनारे और ये है सतलुच नदी के आपके left bank पे यानी की बाहिने किनारे पे B is the correct answer अगला प्रशन है आपके पास मनाली कस्वा जो है हिमाचल प्रदेश के किस नदी के किनारे पे स्थित है A option ब्यास B option सतलुच C option कुना D option राबी तो मनाली कस्वा मिलेगा आपको ब्यास नदी के किनारे और ये है आपके ब्यास नदी के right bank पे यानी दाइने किनारे पे अगला प्रशन है आपके पास कुल्लू कस्वा जो है हिमाचल परदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A option ब्यास, B option सतलुच, C option कुना, D option राबी कुल्लू टाउन मिलेगा आपको राइट बैंक पे यानि दाहिने किनारे पे और यह यह है आपके ब्यास नदी के दाहिने किनारे पे A इस्ता करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास मंडी टाउन जो है हिमाचल परदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A option ब्यास, B option सतलुच, C option राबी, D option चिनाब तो मंडी टाउन मिलेगा आपको ब्यास नदी के किनारे और यह है ब्यास नदी के लेफ्ट बैंक पे यानि की बाहिने किनारे पे A इस्ता करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास रोहडू कस्वा जो है हिमाचल परदेश की किस नदी के किनारे स्थित है आपके पबर नदी के किनारे C is the correct answer पबर जो की साहिक नदी है किसकी यमना रिवर की अगला प्रशन है आपके पास मनी करण जो है हिमाचल प्रदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A option सैंच B option पारवती C option पबर D option ब्यास तो मनी करण एक धार्मिक स्थल है यह आपको मिलेगा पारवती नदी के किनारे यह है पारवती के दाइने किनारे पे यानि राइट बैंक पे B is the correct answer मनी करण आपको मिलेगा कुल्लू डिस्टिक में अगला प्रशन है आपके पास काजा ताउन जो है हिमाचल परदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A option स्पीती B option पिन C option चंदरा D option भागा तो काजा कसवा मिलेगा आपको स्पीती नदी के किनारे A is the correct answer यह मिलेगा आपको स्पीती नदी के left bank पे यानि कि बाहिने किनारे पे अगला प्रशन है आपके पास ताबो मुनेस्ट्री यानि ताबो मट जो है हिमाचल परदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A option स्पीती B option सैंज C option चंदरा D option भागा ताबो मट मिलेगा आपको कहां पे काजा टाउन के पास और ये है आपके स्पीती नदी के किनारे लेफ्ट बैंक पे A इस दा करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास की मुनेस्ट्री यानि की मट जो है हिमाचल परदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A option स्पीती B option सतलुच C option चंदरा D option भागा की मुनेस्ट्री भी मिलेगे आपको काजा टाउन के पास और ये मिलेगे आपको स्पीती नदी के किनारे लेफ्ट बैंक पे A इस दा करेक्ट अंसर अगला प्रशन है आपके पास हिमाचल परदेश का कौन सा स्थान है जो की दलाई लामा जो है उनकी सीट है यानि वहाँ पे उनकी गद्धी है A option रिकॉंग पियो D option काजा C option मैकलोड गंज D option कांगडा तो दलाई लामा जो की spiritual leader किसके बाने जाते हैं बौत धरम के spiritual leader of Buddhism तो इनकी गद्धी आपको कहाँ पे मिलेगी मैकलोड गंज C इस्ता correct answer मैकलोड गंज पिलेगा आपको धरमशाला में district कांगडा में और ये गद्धी की स्थापना कीगी है 1966 में अगला प्रशन है आपके पास प्राचीन काल में लोहौल की राजधानी कहां हुआ करती थी A option केलांग B option काजा C option कारदांग D option धनकर तो प्राचीन काल में लोहौल की राजधानी हुआ करती थी कारदांग में C इस्ता correct answer अगला प्रशन है आपके पास प्राचीन काल में स्पीती की राजधानी कहां हुआ करती थी A option केलांग B option काजा C option कारदांग D option धनकर तो स्पीती की राजधानी प्राचीन समय में पाई जाती थी धनकर में D is the correct answer अगला प्रशन है आपके पास हिमाचल परदेश के किस कौँ को Fossil Village के नाम से भी जाना जाता है A option हिक्किम B option काजा C option लांगजा D option धनकर तो Fossil Village बोलते हैं लांगचा को C is the correct answer लांगचा मिलेगा आपको स्पीती बैली में और ये है आपका लोहल स्पीती डिस्टिक में अगला प्रशन है आपके पास हिमाचल का कौन सा कस्वा है जो की पूरे साउथ एशिया में सबसे बड़ा Pharmaceutical Hub माना जाता है A option Solan B option Nalagad C option Parvanu D option Baddhi तो साउथ एशिया में हिमाचल का बो कस्वा जो सबसे बड़ा Pharmaceutical Hub माना जाता है यानि वहाँ पे सबसे अधिक दवाईयों की कंपनिया मिलेगी वो है आपका बद्दी D is the correct answer बद्दी मिलेगा आपको Solan District में अगला प्रशन है आपके पास हिमाचल परदेश के किस कस्वे को मीनी इसराइल कहा जाता है भारत का यानि मीनी इसराइल आफ इंडिया A option धरमशाला B option कसूल C option कुलू D option मनाली तो मीनी इसराइल आफ इंडिया कहा जाता है कसोल को B इस ता correct answer ये आपको मिलेगा कुलू डिस्टिक में और इसको मीनी इसराइल इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे सबसे यदा टूरिस्ट देखे जाते हैं इसराइल कंट्री के नेक्स्ट पेशन है आपके पास हिमाचल परदेश के किस गौं को मीनी इसराइल आफ हिमाचल परदेश कहा जाता है A option धरमशाला B option धरमकोट C option मेकलोड गंच D option कुलू तो हिमाचल परदेश का बो गौं जिसे मिनी इसराइल आफ हिमाचल प्रदेश कहा जाता है वो है धर्मकोर्ट B इस ता correct answer धर्मकोर्ट मिलेगा आपको नियर धर्मशाला और ये आता है आपका district कांगडा में अगला प्रशन है आपके पास हिमाचल प्रदेश के किस कस्वे को मिनी लहासा के नाम से जाना जाता है A option काजा B option धर्मशाला C option कांगडा D option शिमला तो मिनी लहासा कहा जाता है हिमाचल का धर्मशाला को B इस ता correct answer अगला प्रशन है आपके पास हिमाचल परदेश के किस स्थान को लिटल तिबबत के नाम से जाना जाता है A. आप्शन लहौल स्पीती, B. आप्शन धर्मशाला, C. किनौर, D. आप्शन शिमला तो लिटल तिबद के नाम से हिमाचल परदेश के लहौल स्पीती को जाना जाता है A is the correct answer Next question है आपके पास हिमाचल परदेश का पहला गौँ जहां पे पूरी तरह से तिबतियन भाशा बोली जाती थी A option कलपा, B option पुह, C option लांगजा, D option कॉमिक तो हिमाचल का वो पहला गौँ जहां पे पूरी तरह से तिबतियन भाशा का उप्यों किया जाता था वो था पू, B इस ता correct answer पू मिलेगा आपको किनौर डिस्टिक में और इस गौँ की खोज की थी A.H. Frank ने 1910 में और पाया कि इस गौँ के जो लोग हैं वो पूरी तरह से तिबतियन भाशा का उप्यों करते हैं अगला प्रशन है आपके पास दुनिया का सबसे उचा गौँ हिमाचल परदेश में कहां पे स्थित है तो दुनिया का सबसे उचा गौँ है हिमाचल परदेश में और उस गौँ का नाम है कौमिक बिलेज ये आपको मिलेगा लोहल स्पीती डिस्टिक में और ये आपको मिलेगा 15,500 फीट की उन्चाई पे स्थित है तो इस तरह से हिमाचल परदेश जी के सीरिस के लेक्चर नंबर 26 में हमने टॉप 40 प्लस MCQs देके हिमाचल परदेश के महत पूरण कस्वे और गौँ के उमीद है ये वीडियो लेक्चर आपको अच्छे से समझ आया है ये आपके अपकमिंग एचेस, नाइबतिसीलदार, अलाइड, पुलिस, पतवारी और अन्य सभी हिमाचल के एक्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है बीडियो लेक्चर को लाइक करे, अपने valuable कमेंट करे, जादा से जादा इस बीडियो लेक्चर को शेर करे और आपके अपने चैनल, दी कॉंसेप्ट अपाथ फ़ॉर सेक्सेस को शेर करे, सब्सक्राइब करे ठेंक यु, जै हिंग, जै भारत, जै हिमाचल